देखिए, नवादा में जो घटना हुई है उसमें नंदू पासवान को गिरफ्तार किया गया है, उनको मुख्य आरोपी बताया जा रहा है। पंद्रह लोगों की गिरफ्तारी हुई है। हम नंदू पासवान के घर पर मौजूद हैं, उनकी दोनों बहू हमारे साथ हैं। पूरे मसले पर हम बातचीत करेंगे। देखिए, पंद्रह लोगों की गिरफ्तारी हुई है, मुख्य आरोपी आपके ससुर नंदू पासवान को बताया जा रहा है। वहाँ पे दलित बस्ती है, वहाँ पर कर दबंग पहुंचे, आग के हवाले कर दिया घरों को। करीब 25 से 30 घर हैं, जबकि लोग दावा कर रहे हैं कि 80 घर है। फायरिंग हुई, वीडियो सामने आया है। आरोप लगा रहे हैं ग्रामीण को उनके साथ मारपीट की गई है। नंदू पासवान कल वहाँ थे या नहीं?
नहीं थे सर, वो कल किसी और जगह नवादा में थे, वो नहीं थे और ना ही मेरा बच्चा लोग था। लेकिन बेकसूर हैं, इस इस चीज़ में हम लोग इन्वॉल्व नहीं हैं। इतना बेशर्मा, इतना मतलब दरिंदगी हम लोग कर ही नहीं सकते हैं। अगर करना रहता तो एक बार हम लोग गए हैं या उन लोग से लड़ाई झगड़ा किए हैं कि आप लोग ज़मीन पर नहीं रहिए या ये उपजाऊ मत कीजिए। वही लोग कब्जा भी की है, वही लोग रह भी रही है, उल्टा हम ही लोग पर दबाव है। मतलब जब भी कुछ ऐसा होने वाला रहता है कि कोर्ट फैसला देने के लिए रहता है तो ये मतलब ऐसा कोई ना कोई
मतलब वो जमीन आप लोगों का है, उन लोगों ने कब्जा कर रखा है।
कब्जा कर रखा है। हाँ,
तो आप लोगों ने छुड़ाने की कोशिश की वहां से? कोर्ट में मामला है।
हाँ, कोर्ट का मामला है सर, कोर्ट फैसला देने वाला। हम लोग पास रसीद भी है, उसका रसीद भी कटा है, कागज उगज भी सब है।
कागज उगज सब।
आपके बच्चे की भी गिरफ्तारी हो गई है।
बच्चे भी मेरे कल पटना से आए, उसको भी गिरफ्तार करके ले गए। और क्या प्रशासन क्या बोलते हैं कि आप खस्सी के मीट खा के उस घर में आग लगाए। बताइए सर, मेरा बच्चा जहाँ पे है उसका वहाँ का रिकॉर्ड भी है और मेरा पढ़ने लिखने वाला स्टूडेंट बच्चा को ले गया। इस तरह का अगर कोई कांड किया है तो उन लोग से सबूत मांगा जाए, सीबीआई जांच बुलाया जाए कि है कि नहीं, उसका नाम पूछा जाए। झूठ मूठ का किसी को बेकसूर जिंदगी खराब नहीं करना चाहिए सर। किसी मतलब इतना नहीं सताना चाहिए। आप लोग महादलित हैं, हम दलित हैं, तो इस ढंग से अध भर व्यवहार नहीं करना चाहिए। कि
अच्छा, क्यों लगता है कि फंसाने की कोशिश हो रही है? वो लोग जमीन पर कब्जा करके रखे हुए हैं।
करोड़ों का जमीन है सर, करोड़ों का जमीन है। अगर कृष्णा नगर दो एक है या दो है, अगर एक है तो क्यों इस पे बिल्डिंग बना हुआ है जो पचासी घर का है, साढ़े सात सौ का आबादी है, और वही उठकर दस गो झोपड़ा गाड़ लिया वहाँ, बीस गो मतलब नदी पे, दूसरा हम हम लोग का जमीन पे वो जला। अगर हम लोग को जलाना रहता चाहे या डकैती करवाना रहता तो जो मेरे बगल में है वो कृष्णा नगर को न करवाते कि ताकि वो जो नदिया पर सांझे बिने चावल जाए।
मैं समझ गया आप बेकसूर बता रही हैं, लेकिन ये बताइए कि अब तो गिरफ्तारी उनकी हो गई है। नंदू पासवान बिहार पुलिस में हवलदार थे, कब रिटायर किए?
हाँ, हवलदार थे। 2015 में रिटायर किए।
2015 में रिटायर किए हैं।
जी।
अच्छा, उनकी एक और बहू हमारे साथ हैं, गिरफ्तारी उनकी हो गई है, क्या आप कहना चाहती हैं?
हम यही कहना चाहते हैं सर कि जे हमको बर्बाद किया है और जे हमको बर्बाद कर रहा है तो ठीक है, हम जांच मांग रहे हैं। हमको भी सब बच्चा बस बच्चा हमको जितना छोटा छोटा उठा के ले गए हैं, मारे हैं।
सीबीआई जांच बुलाया जाए, हम इतना ही चाहते हैं, सीबीआई जांच बुलाया जाए।
सात गो मोटरसाइकिल उठा के ले गया, सात गो मोटरसाइकिल के भी डंगाए हैं, कबाड़ी तोड़ फोड़ दिए हैं और फिर लेडीज के मारने की धमकी दिए हैं। बोला कि प्रशासन कि नंदू।
एक सौ बारह वाला क्या कहता है कि आपका बचवा के अगिया में बताइए इस तरह से बोलना चाहिए।
अच्छा, ये बताइए, ये बताइए कि जमीन आप लोग का है, आप लोग के नजर में वही लोग कब्जा कर लिया है और आरोप लगा रहा है कि आप लोग कब्जा करना चाहती हैं और सरकारी जमीन है।
जी जी हाँ। जमा जमीन है तो सरकारी
हम लोग को रैयत ज़मीन।
सीबीआई जांच चाहती हैं आप लोग?
हाँ सीबीआई जाँच।
जी हाँ सिविल एकदम जांच मांगते हैं।
हम लोग हम लोग का अगर बच्चा है या हम लोग हैं सर हम लोग को सजा दिया जाए।
जब नहीं हम गलती में तो हमको डर किया है, डरते उस जो दगा दिल में है जी, हम दगा न किए तो डर किया।
आपका क्या नाम है?
सरिता भारती।
आपका?
सुषमा देवी।
तो देखिए यही नंदू पासवान है। कैमरा पर्सन विशाल से कहेंगे कि आपको तस्वीरें दिखाएं। बिहार पुलिस में हवलदार थे, 2015 में रिटायर हुए।
जब ये काम रहता तो प्रशासन जब उतना दब रहे तो हमारे बच्चा नहीं भाग सका है।
उनकी दोनों बहुओं का कहना है कि वो बेकसूर हैं, कल घटनास्थल पर मौजूद नहीं थे, वो जमीन हमारी है, मेरे बच्चे को भी पुलिस उठा के ले गई है, सो फंसाने की पूरी तरह से कोशिश हो रही है।
हम कल पाँच बजे तक ड्यूटी किए हैं सर उस क्षेत्र में उस क्षेत्र में हम पाँच बजे तक ड्यूटी किए हैं।
वो जमीन हम लोगों का है, लेकिन उस पर वही लोग कब्जा किए हुए हैं और आरोप लगा रहे हैं कि सरकारी जमीन है और हम लोग कब्जा करना चाहते हैं।
ये किसी का साजिश है सर।
ये पूरी तरह से झूठा आरोप है, ये लोग ये कह रही हैं। तो देखिए घटना जो है वो अब, आ, काफी बड़ी है, मामला तूल पकड़ता जा रहा है।
ये साजिश है किसी का।
पंद्रह लोगों की जो है इस मामले में गिरफ्तारी हो चुकी है, जमकर सियासत भी इस मसले पर हो रही है। कैमरा पर्सन विशाल राय के साथ शशांक कुमार, ABP News, नवादा।